Hello friends, welcome back. कैसे हैं आप लोग? आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल Suraj K Classes में। आ, सो जैसा कि आप जानते हो ये समय चल रहा है, ये थोड़ा सा एक अप्रेंटिस अगर करना चाहते हैं स्टूडेंट्स तो उनके लिए एक बेस्ट टाइम है। अभी डिफरेंट डिफरेंट कंपनियां डिफरेंट डिफरेंट ऑफर्स दे रही हैं आपको अप्रेंटिसशिप के लिए। हमने पिछले कुछ वीडियो बनाए हैं जिसमें काफ़ी सारे कंपनीज के अप्रेंटिसशिप की बात की है, चाहे फिर वो भेल है चाहे फिर ए ए आई है। रिसेंट वीडियोस हैं, आप आ, हमारे जो चैनल के वीडियोस की लिस्ट में है उसमें जाकर देख लेना, एक बार चेक कर लेना। हो सकता है कोई अप्रेंटिसशिप, कोई एक अच्छी अप्रेंटिसशिप जो आप चाहते हो वो आपको वहाँ मिल जाए और आप जो है चांस को मिस ना करें। एक और अप्रेंटिस जो है वो आज ही जो पब्लिश हुई है, आठ एक मतलब आठ जनवरी को जो पब्लिश हुई है, यह है E C I L graduate engineer technician apprenticeship, ठीक है। वन एट्टी टोटल इसमें वैकेंसी है और ये I think Hyderabad के लिए है। सो ECIL जैसा कि आप जानते होंगे इलेक्ट्रॉनिक्स कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया, तो एक तरह से काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी आप इसे मान के चल सकते हो। इसकी जो स्टार्ट डेट है वो आ, जैसा कि मैंने बताया एप्लीकेशन लगभग आज ही हुआ है। लास्ट डेट जो है वो है पंद्रह एक। इसकी जो last date for online application है वो पंद्रह जनवरी है। डेट ऑफ सिलेक्शन ये अठारह जनवरी को आपको लिस्ट मिल जाएगी इसी वेबसाइट पर, और उसके बाद में आपका जो है प्रोविजनल लिस्ट है वो बीस या इक्कीस को, डेट ऑफ सेकंड लिस्ट ये, ये मतलब कि जो आपके मेरिट है, मेरिट बनना शुरू हो जाएगा। जो फाइनल है आपका फाइनल जो ट्रेनिंग है, स्टार्ट डेट ऑफ ट्रेनिंग वो चार फर, फरवरी से, चार दो मतलब कि चार फरवरी से नेक्स्ट मंथ से आपका स्टार्ट हो जाएगा। सो एक अच्छी अपॉर्चुनिटी। एक चीज़ जो यहाँ पे ध्यान रखने वाली है वो है ट्वेंटी फाइव ईयर्स इसकी एज लिमिट। इसमें कौन अप्लाई कर सकता है, तो दो तरह के कैंडिडेट्स इसमें अप्लाई कर सकते हैं। पहले तो ये ग्रेजुएट की बात करें तो हम E C G, C S E, mechanical, triple E और सिविल वाले। अगर डिप्लोमा अप्रेंटिस की बात करें तो ई सी ई और सी एस ई वाले, मतलब ई सी वाले और कंप्यूटर साइंस वाले। सो, ये तो है अप्रेंटिसशिप ECIL की। सो, इसमें हमने कोशिश की है कि जितने भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट डिटेल के पॉइंट्स थे वो यहाँ पर कवर कर लिए। इसके अलावा अगर आपके कोई डाउट्स हैं तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। अप्रेंटिसशिप में एक चीज़ है कि सिलेक्शन प्रोसेस एकदम सिंपल रहती है कि जो भी आपका मेरिट है, एजुकेशन जो क्वालिफिकेशन मांगा है उसके बेस्ड पर ही आपका जो है सिलेक्शन होता है मोस्ट प्रोबेबली। सो इसमें भी I think वही है। सो, uh, अगर आप चाहते हो इसमें अप्लाई करना तो अभी आपके पास समय है। लास्ट डेट इसकी करीबन करीबन पंद्रह जन, जनवरी है। सो, तब तक आप अप्लाई कर पाएंगे। uh, एक रजिस्ट्रेशन करना होगा सिंपल सा, उसके बाद उसका अप्लाई करने के लिए जो है एप्लीकेशन फॉर्म भरना होगा। ठीक है दोस्तों, इसी के साथ चलिए इस वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं आपसे, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, सुरक्षित रहिए।
और अपने फैमिली रिलेटिव्स का भी ध्यान रखिए। एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ और मैं कहना चाहता हूँ यहाँ पे कि अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लो, इसे शेयर कर दो। इस ईयर का हमारा टारगेट हंड्रेड के सब्सक्राइबर्स का है। हम चाहेंगे कि हमारी फैमिली एक्सपांड हो, ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स हम, हम जो नॉलेज दे रहे हैं, लर्निंग दे रहे हैं, उसका जो है एक एडवांटेज ले पाए। So thank you so much and keep watching Suraj K classes. जय।